PARAM HANSA PARIVRAJAKA UPANISHAD, प्रस्तुतकर्ता Svayam Prakash Sharma, दूसरा व अंतिम भाग। Upanishad के इस अंतिम भाग में नारायण संन्यास का अपना वक्तव्य जारी रखते हैं। परमहंस संन्यासी के बारे में वे विशेष तौर से बताते हैं तथा सोलह भागों वाले Brahma Pranava का भी वर्णन करते हैं। Upanishad आदि नारायण कहते हैं, यदि कोई व्यक्ति पहले बताई गई विधि के अनुसार संन्यास लेने का हकदार नहीं है तो उसके लिए संन्यास लेने की विधि इस प्रकार है। सबसे पहले तो वह गृहस्थ की प्रार्थना करे और फिर वह इस मंत्र को बोले, ओम सभी प्राणियों को मुझसे भय से मुक्ति, सब कुछ मुझसे उत्पन्न होता है, तुम मेरे मित्र हो, मेरी रक्षा करते हो, तुम मेरी शक्ति के स्रोत हो, तुम इंद्र देव के वह वज्र हो जिस वज्र से उसने वृत्र नामक असुर का वध किया था। मेरे लिए आशीर्वाद बनो, पाप से मुझे बचा कर रखो। इस मंत्र का उच्चारण करके व्यक्ति संन्यास के प्रतीक का डंडा, पानी के लिए बर्तन, कमरबंद, लंगोट व भगवा वस्त्र धारण करके किसी अच्छे गुरु के पास जाए। गुरु का उचित आदर सत्कार करके वह गुरु के मुख से शास्त्रों का यह महान मंत्र तत्त्वम असि प्राप्त करे। मंत्र का मतलब है वह ब्रह्म स्वयं तुम ही हो। याद रहे, मंत्र का उच्चारण करते हुए पहले व्यक्ति ओम का उच्चारण अवश्य किया करे। उसके बाद व्यक्ति चित्रों वाला वस्त्र या वृक्ष की छाल का वस्त्र या मृग छाल, इनमें से कोई एक पहन ले। भीड़ भाड़ वाले स्थानों से वह बचकर रहे, जैसे कि नदी के नाव की रुकने का स्थान या स्नान के लिए घाट इत्यादि। वह सीढ़ियाँ न चढ़ा करे, सीढ़ियाँ चढ़ने से बचे। वह एक घर से ही भिक्षा न लिया करे। वह दिन में तीन बार निर्धारित समय पर स्नान किया करे। वह Vedanta की व्याख्या सुना करे तथा प्रणव ओम का वह अभ्यास करे। ब्रह्म को पाने वाले मार्ग पर दृढ़ता से वह स्थापित हो जाए। जिन इच्छाओं को वह पसंद करता है उन सब इच्छाओं को वह आत्मा में विलीन कर दे। यह मेरा है, स्वामित्व या अधिकार जताने की भावना इस भावना से वह अपने आप को मुक्त करके आत्मा में स्थापित हो जाए। भावावेश, क्रोध, लोभ, मोह, मद, प्रतिद्वंदता, झूठी शान, घमंड, अहंकार, दूसरों के धर्म का को बर्दाश्त न करना, अभिमान, इच्छाएं, द्वेष, दुर्भावना से खुशी मनाना, प्रचंडता, यह मेरा है इत्यादि, इन सब का वह परित्याग कर दे। तब बुद्धिमत्ता तथा वैराग्य से युक्त वह धन दौलत से तथा महिलाओं से मुंह मोड़ ले तथा शुद्ध मन रखते हुए वह Upanishads ओं के सभी सत्यों पर चिंतन किया करे। अपने ब्रह्मचर्य का, इस भावना का कि वह तो किसी भी वस्तु का स्वामी नहीं है, तथा इस भावना का कि वह ब्रह्मांड को किसी भी प्रकार की क्षति या हानि नहीं पहुंचाने वाला है, अपनी सत्यवादिता का, इन सब का वह विशेष तौर से सुरक्षा करे। वह अपनी इंद्रियों का दमन करे तथा भीतर व बाहर से वह स्नेह की भावना से मुक्त हो जाए। वह केवल शरीर निर्वाह के लिए श्रापित तथा गिरे हुए लोगों को छोड़कर सभी के जाति के लोगों से भोजन की भिक्षा प्राप्त किया करे। यह भिक्षा वह किसी को क्षति न पहुंचाने वाली गाय के समान प्राप्त किया करे। अपने शरीर निर्वाह के लिए वह केवल ऐसा प्राप्त किया हुआ भोजन ही खाया करे। ऐसा व्यक्ति ब्रह्म को प्राप्त करने के योग्य माना जाता है। उसे भिक्षा में भोजन मिले या न मिले, वह हर समय संभाव ही रहे। वह वही भोजन खाया करे जो भोजन उसने एक मधुमक्खी एक मधुमक्खी की भांति कई स्थानों से प्राप्त किया है। वह भिक्षा अपने हाथों में ही प्राप्त करे। वह मोटा ना हो, बल्कि वह दुबला पतला हो। वह यह महसूस करे कि वह ब्रह्म है और किसी गांव की ओर गुरु की सेवा करने के उद्देश्य के लिए चला जाए। वह अपने अपने आचरण में स्थिर रहता हुआ आठ महीनों तक तो केवल अकेला ही बिना किसी संगी साथी के भ्रमण किया करे।
जब व्यक्ति ने पर्याप्त सद्बुद्धि या वैराग्य प्राप्त क्रिया कर लिया है, तब वह कूटचक संन्यासी या बौद्धक संन्यासी या हंस संन्यासी या फिर परमहंस संन्यासी बन सकता है। और परमहंस संन्यासी बनने के लिए व्यक्ति संबंधित मंत्रों का उच्चारण करते हुए अपने कमरबंद, अपने लंगोट, अपने संन्यासी होने के प्रतीक का डंडा और अपने पानी का बर्तन, इन सबको वह जल में त्याग कर निर्वस्त्र अवस्थ निर्वस्त्र अवस्था में भ्रमण किया करे। वह गांव में एक रात से अधिक, पवित्र स्थल पर तीन रात से अधिक, शहर में पांच रात से अधिक व धर्म के क्षेत्र में सात रात से अधिक कभी न रहे। वह बिना स्थायी निवास स्थान के हो, मन का स्थिर हो, अपने आप को गर्म करने के लिए वह आग का आश्रय नहीं ले, वह भावनाओं से मुक्त हो, अनुष्ठान व गैर अनुष्ठान वह दोनों का परित्याग कर दे। वह एक गाय की भांति जीवन निर्वाह के लिए भिक्षा में भोजन प्राप्त करे। उसे भिक्षा मिले या ना मिले, वह सदा संभाव ही रहे। उसका पानी का बर्तन अब जनस्थल के रूप में होगा तथा उसका निवास कोई समस्या मुक्त एकांत स्थान में होगा। वह लाभ और हानि के बारे में सोचेगा नहीं, बल्कि उसी उसकी रुचि तो अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के कर्मों को जड़ से उखाड़ने की हो। वह सदा जमीन पर ही सोया करे। वह दाढ़ी बनाना बंद कर दे। वह चतुर्मास्य के पालन की बंदिशों को छोड़ दे। वह अपनी रुचि गहराई से शुद्ध ध्यान लगाने में ही रखे। वह धन दौलत, महिलाओं तथा शहरी जीवन के प्रतिकूल हो जाए, इनसे वह मुंह मोड़ दे। जबकि वह बिल्कुल ठीक ठाक है, फिर भी वह किसी पागल की तरह व्यवहार करे। उसके पास ना तो कोई खास प्रतीक है और ना ही उसका विशेष आचरण है।
वह सपने नहीं देखता, क्योंकि उसके लिए दिन और रात एक हैं। वह आत्मा के स्वभाव की जांच के लिए ब्रह्म पर प्रणव ओम के रूप में गहरा ध्यान लगाने के मार्ग के प्रति पूरी तरह से सचेत सचेत जागरूक है। जो व्यक्ति इस प्रकार संन्यास द्वारा अपना शरीर त्याग देता है, वही परमहंस संन्यासी है। तब ब्रह्मा ने नारायण से पूछा, भगवान, यह ब्रह्मा प्रणव क्या है? नारायण ने उत्तर दिया, ब्रह्मा प्रणव वह है जिसके सोलह भाग हैं और इसे चार अवस्थाओं में चार चार भागों में जाना जाता है। जागृत अवस्था के चार भाग हैं, जागृत जागृत, जागृत स्वप्न, जागृत गहरी नींद तथा जागृत तुरिया। तेजस के चार अवस्थाओं हैं, तेजस जागृत, तेजस तेजस, तेजस गहरी नींद व तेजस तुरिया। बिना सपनों वाली गहरी नींद की सुषुप्ति की प्रज्ञावस्था के चार हैं, प्राज्ञ जागृत, प्राज्ञ स्वप्न, प्राज्ञ प्राज्ञ तथा प्राज्ञ तुरिया। और आखिरी तुरिया के चार भाग हैं, तुरिया जागृत, तुरिया स्वप्न, तुरिया प्राज्ञ तथा तुरिया तुरिया। ये सब मिलकर उचित क्रम में ब्रह्मा प्रणव के सोलह भाग बन जाते हैं। ओम के अक्षर अ में जागृत जागृत है, अक्षर उ में जागृत स्वप्न है, अक्षर म में जागृत प्राज्ञ है, अर्धमात्रा में जागृत तुरिया है, बिंदु में स्वप्न जागृत है, नाद में स्वप्न स्वप्न है, कला में स्वप्न प्राज्ञ है, कलातीत में स्वप्न तुरिया है, शांति में प्राज्ञ जागृत है, शांति अतीत में प्राज्ञ स्वप्न है, उन्मन्या में प्राज्ञ प्राज्ञ है, मनोमन्या में प्राज्ञ तुरिया है, पुरिया में तुरिया जागृत है, मध्यमा में तुरिया स्वप्न है, पश्यंती में तुरिया प्रश्न है तथा सोलहवें परा में तुरिया तुरिया है।
जागृत अवस्था के चार भाग अक्षर अ से संबंध रखते हैं। स्वप्न अवस्था के चार भाग अक्षर उ से संबंध रखते हैं। प्राज्ञ अवस्था के चार भाग अक्षर म से संबंध रखते हैं और तुरीयावस्था के चार भाग अर्धमात्रा से संबंध रखते हैं। यह ब्रह्मा प्रणव है। इसकी उपासना परमहंस, तुरीयातीत तथा अवधूत श्रेणी के सन्यासियों द्वारा किया जाता है। कि इसकी उपासना परमहंस, तुरीयातीत तथा अवधूत श्रेणी के सन्यासियों द्वारा की जाती है। इससे ब्रह्म प्रकाशित होता है। यह देह खंडित मुक्ति है, जिसे विदेह मुक्ति कहते हैं। ब्रह्मदेव ने फिर नारायण से प्रश्न किया, भगवान, जिस व्यक्ति ने सभी सांसारिक गतिविधियों का परित्याग कर दिया है और जो व्यक्ति बिना पवित्र धागे, बिना यज्ञोपवीत के और बिना शिखा के है, वह व्यक्ति कैसा है? वह अकेले ब्रह्म को पूरी तरह समर्पित कैसे होता है? ऐसा व्यक्ति ब्राह्मण कैसे है? नारायण जो भगवान विष्णु है ने उत्तर दिया, हे बालक, जिस व्यक्ति को अद्वैत आत्मा का ज्ञान है उसी व्यक्ति के पास पवित्र धागा यज्ञोपवीत है, क्योंकि उस अद्वैत आत्मा का ज्ञान ही यज्ञोपवीत है। गहरे ध्यान में उसका विलीन होना यही उसकी शिखा है। यह गतिविधि ही व्यक्ति के पास पवित्र करने वाला पवित्र कुशा का घेरा है, इसे पवित्रा कहते हैं। ऐसा व्यक्ति सभी कर्म करता है, वही ब्राह्मण है। वह ब्रह्म में गहराई से विलीन है। वह तो प्रकाशमान जीव देव है, वह तो ऋषि है, वह तपस्या करता है, वह तो सबसे महान है, सबसे उत्कृष्ट है। यह जान लो कि वह तो मैं ही हूं। इस संसार में जो संन्यासी परमहंस संन्यासी होता है, वह संन्यासी तो बहुत ही दुर्लभ है। यदि कोई ऐसा है वह तो सदा शुद्ध है। वह अकेला एकमात्र पुरुष है जिसे जिसे वेदों में गौरवान्वित किया गया है। जो ऐसा महान पुरुष है, उसका मन तो सदा मुझमें लगा रहता है और मैं भी उसी में रहता हूँ। वह तो सदा संतुष्ट रहता है। वह सर्दी, गर्मी, सुख, दुख तथा मान अपमान, वह इन सब के प्रभावों से मुक्त रहता है। वह अपमान तथा क्रोध दोनों को सहन करता है। भूख और प्यास, दुख और मोह, बुढ़ापा तथा मृत्यु, वह इन छह मानवीय निर्बलताओं से मुक्त है तथा शरीर के जो छह स्वभाव या लक्षण हैं, जो हैं जन्म लेना, अस्तित्व, परिवर्तन, बढ़ना, पतन तथा मृत्यु, वह इन सभी लक्षणों से भी मुक्त है। बड़ा बूढ़ा या अन्यथा वह वायु की परिस्थिति से सीमित नहीं है। इस बात का उस पर कोई असर नहीं है कि वह बड़ा बूढ़ा है या छोटा है। आत्मा के सिवाय वह कुछ और कुछ और देखता ही नहीं। आत्मा के सिवाय उसे और कुछ दिखता ही नहीं। वह सदा निर्वस्त्र रहता है, यानी उसके वस्त्र तो ब्रह्मांड की दिशाएं ही हैं। वह किसी के सामने झुकता नहीं, वह स्वाहा नहीं कहता, क्योंकि वह देवों की पूजा नहीं करता। वह पितरों को शांत संतुष्ट करने के लिए स्वधा नहीं कहता। उसे देवों के वापस भेजने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसने देवों का आह्वान किया ही नहीं है। वह दोषारोप तथा प्रशंसा इन दोनों से मुक्त है। वह मंत्रों और अनुष्ठानों का आश्रय नहीं लेता। परमात्मा के सिवाय वह किसी और भगवान का ध्यान नहीं करता। उद्देश्यों तथा उनकी अनुस्प-, अन, अन अपुस-, अनुपस्थिति से वह बचा रहता है। सभी गतिविधियों को बंद किए हुए उस चेतना, वह उस चेतना में दृढ़ता से स्थापित हुए है जो चेतना अस्तित्व, ज्ञान तथा आनंद की बनी है।
उस एक परमानंद के प्रति सदा सचेत जागरूक वह सदैव ब्रह्मा प्रणव पर इस परिणाम से ध्यान करता है कि वही अकेला ब्रह्म है और इस प्रकार वह अपने आप को पूर्ण करता है। ऐसा व्यक्ति परमहंस परिव्राजक संन्यासी है। हाँ, ऐसा व्यक्ति परमहंस परिव्राजक संन्यासी है। इसके साथ ही Atharva Veda का परमहंस परिव्राजक Upanishad संपन्न हुआ। ओम शांति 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 ओम।